नमस्कार, मैं हो ससी, आए जारखन के टोप 25 परमुख खबर जानते हैं करीब 110 दिन बाद के टी मरीजों की संख्या दाहाई पर पहुंची है जमसेदपूर से मिली जनकारी के अंसार होंकोंग फुलू के नए संक्रामित में एक बुजूर्ग और 7-8 साल के दो बच्चे सामिल हैं तीनों का इलाज TMH में चल रहा है सिविल सर्जन डाक्टर जुजहार मांजी का कहना है कि मरीजों पर नजर रखी जा रही है बता दे कि 18 मार्च को जमसेदपूर में एक बुरीद और एक बच्चा होंकोंग फुलू के संक्रामित मिले थे इसी बीच होंकोंग फुलू और कुरोना को देख सो महर को राष्टी स्वास्त मिशन के अभियान निदे सकने राज्य के सभी निजी अस्पताल एवं जाच घर के नोडल अपसरों को इन्फोलेंजा एक की जाच अगतन रिपोर्ट रोज उपलबत कराने का निदेश दिया है कहा है कि इन्फोलेंजा लाइक इनलेस की निगरानी के लिए सभी निजी लेब और अस्पताल रोज की रिपोर्ट आई डी एस पी को भेजना सुनेश्चीत करेंगे ज्यारखन में अगले 24 घंटे के दुरान कुछ अस्थानों पर बारिस के आसार है वहीं तेजवा के साथ बजरपात भी हो सकता है मौसम विभागने यह पुरुन्वान जताते हुए 22 माज से मौसम में सुधार आने की संभवना जताई है वहीं पिछले 24 घंटे के दुरान राजे के अधिकांस हिसों में भारी बारिस हुई दुमका के मसान जोर में 84 मिलीमीटर और हजारी बाग में 75.6 मिलीमीटर बारिस हुई है इधर राज़धानी समेत राज़ी के विभीन हिसों में कई दिनों से बारी सोने के कारण तापमान में कमी आई है राज़ी में 6 दिनों में पारा 9 डिगरी गिर चुका है वहीं राज़ी के अने सहरों के तापमान में भी 10 डिगरी तक की गिरावट तर्ज की गई है जार्खन के असी उत्क्रिष्ट बिद्यालों में CBAC की तर्ज पर मिलने लगी क्वालिटी एजुकेशन CM हेमान सुरे ने कहा है कि जार्खन की इतिहास में पहली बार यहां की सिक्षा बेवस्ता में सूतहार को लेकर ऐसा आयोजन हुआ है हमारी सोच है कि प्रतियस फर्दा के इस यूग में हमारे सरकारी बिद्यालों के बच्चे नीजी बिद्यालों या बड़े सहरों के बिद्यालों के बच्चों से किसी भी छेत्र में कौम ना रहे हमारी सरकार ने राज्य में सरकारी बिद्ध्यालों में अधेनरत छात्र छात्रा को क्वालिटी एजुकेशन उपलब देकर आने का संकल्प लिया है पहले चरण में असी उत्क्रिष्ट बिद्ध्यालों में सीबियसी की तर्ज पर हमारे बच्चों को सिक्षा मिलनी सुरू हो चुकी है वहीं आने वाले समय में 4000 से अधिक सरकारी बिद्ध्यालों में या बेवस्ता लागू की जाएगी आने वाली पीधी को गुनवाता पुन सिक्षा देकर उन्हें बौधिक तता समाजिक रूप से मजबूत बनाया जाएगा ये बाते उन्होंने रांची के टाना भगत एस्टेडियम खेल गाव में जार्खन सिक्षा पर योजना परिशत द्वारा आयोजित उत्क्रिष्ट बिद्याले के प्रवंधन समीति के सहस्यों के राज अस्तरिय समिलन में कही है मुक्ष मंत्री 133 धर्शन योजना के टहत 1033 रवाना जार्खन के प्रयाटन कला संस्क्रीति खेल्कूद एम युवाकारे विभाग के मंत्री हफिचूल हशन अंसारी ने मुख्य मंत्री तीर्थ दर्शन योजना दो हैर तेस के तहत राजे के सभी जीलों से कूल एक हैर तीर्थ योजना को द्वारी का सोमनात दर्शन के लिए हरी जंडी दिखा कर विशे स्ट्रेंड से रवाना किया यह यात्रा 20 मार्श से शुरू हुई है बता दे 27 मार्श तक यह यात्रा चलेगी आपको बता दे कि मुख्य मंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत इन लोगों को मुफ्थ तीर्थ यात्रा कराई जा रही है मुख्य मंत्री तीर्थ दर्षान योजिना 2023 के ताहत एक हैरती थियारती द्वारी का सोमनाथ दर्षान के लिए रांची से रवाना हुए है जे एसेसी ने सिक्षकों की नियुक्ती के लिए जारी की अभ्यार्थियों की सूची जार्खन करमचारी चेहन आयोग ने असनातक प्रसिक्षित सिक्षक नियुक्ती परिट्वक्ता परिश्चा 2016 के तहत हाई स्कूल सिक्षक नियुक्ती के करम में हिंदी ओम अंग्रेजी भी साय में 537 अभ्यार्थियों के सूची राज मेदा सूची के अधार पर जारी कर दिय है इनमें हिंदी भी साय के 307 अथांग्रेजी के 230 अभ्यार्थि सामिल है इन सभी अभ्यार्थियों से सिख रही जीला का विकल्प लिया जाएगा इसे लेकर आयोग द्वारा अपनी पेपसाइट पर लिंक जारी किया जाएगा इधर आयोग ने कुडूख पंगला और वन ने जताया विरोध जारखन में अधी सुचित छेत्रे के साथ जीलों में ओवी सिवर्ग के लोगों को जीला अधारित आरक्षन में आरक्षन के लाब नहीं मिलने के मुद्दे को राश्ट्री ओविसी मोर्चा ने मुद्दा बनाने की धान ली है मोर्चा ने आरोप लाग कर दिया है जिसमें असपष्ट है कि साथ जिलों में OVC वर कारक्चन सुने कर दिया गया है सरकारी मेडिकल कॉलेज से पढ़ने वाले डॉक्टरों को पांच साल बाहर न जाने दिया जाए बाहर जाने नहीं दिया जाए क्योंकि सरकारी मेडिकल कॉलेज से पढ़ने वाले डॉक्टर पढ़ने वाले डॉक्टर पढ़ाई पूरी करने के बाद तुरंत नीजी अस्पतालों में राजे और राजी के बाहर चले जाते हैं इससे हमारी स्वास्त बेवस्था प्रभावित होती है इसलिए सरकार ऐसी बेवस्था करे कि सरकारी मेडिकल कॉलेज से पढ़ने वाले डॉक्टर कॉम्ट से कम राजे के सरकारी स्पतालों में पांच साल तक सेवा दे सके इससे हमारी स्वास्त बेवस्था मजबूत होगी राम नौमी में डीजे बजाने पर प्रतिबंध जारी हजारी बाग राम नौमी को लेकर जीला परसासन असपश्ट कर दिया है कि डीजे बजाने की जायज़त नहीं दी जाएगी साउंड बॉक्स चोंगा म्यूजिक सिस्टम के जारिये रिकोर्ड गाना बजाने की जायज़त दी जाएगी वैसा रिकोर्ड डेट गाना बजेगा जो परसासन अनुमती देगा हजारी बाग डी सी नैसी सहाय और एस पी चोथे मनोज रतन ने अने पता दिकारियों के साथ सुम वार को सुनित प्रेस वार्ता की है प्रेस वार्ता की दोरान परसासन ने पताया है कि बिधी बेवस्था को लेकर राम नौमी सरहूल और रामजान की त्यारी की जा रही है राम नौमी की बात की जाये तो इस बार एकानवेया खाड़ों को लाइसेंस दिया गया है वही 26 जगा बेरिकेटिंग बनाया गया है वीडियोस यो और थाना परभार्यों को दिशान निर्देश निर्गत किया गया है सभी थानों में 37 समिती की बैठा की जा रही है 23 मार्च को जिलास तर्ये 37 समिती की बैठाक आयोजित की गई है अगनी भीर वायू में भरती के लिए 31 मार्च तक करा सकते है रही स्टेशन भरती ये वायू सेना ने अगनी भीर वायू में भरती के तारिकों की खोसना कर दी है नई भरती के लिए रही स्टेशन पर किलिए शुरू हो गई है जो 31 मार्च 2023 तक चलेगी भरती के लिए ओनलाइन परिक्षा का आयो जन 20 माई 2023 से शुरू होगा भरती से समधिन नोटिफिकेशन अधिकारिक वेपसाइट पर रिलीज किया गया है यह जनकारी सोम वार 20 मार्च को जीला सुचना वजन सपर विभागने दी है बताया गया है कि 26 दिसंबर 2002 से 26 जून 2006 के बीच दोनों तीथियों को लेकर जन में उमिद्वार भरतीय वायू सेना के अगनी बीर वायू भरती 22 दोहजर तेज के लिए आविदन कर सकते हैं पहले उन्हें 31 मार्च 2023 तक वेपसाइट पर रेश्टेशन कराना होगा खाली जमीन पर पेंड लगाए सरकार देगी पैसा जारखन में अपनी खाली जमीन पर पेंड लगाने पर सरकार पैसा देगी मुख्यमंत्री जन वन योजना के तहद सरकार खुज लोगों की जमीन पर पेंड लगाएगी रोपे गए पेंड के देख भाल की जिम्हेदारी भी सरकार की होगी जिसकी जमीन होगी उतना उसको पैसा मिलेगा मिटी की जाच की जाएगी मिटी की जैसी गुनवाता होगी वैसा ही पेन लगेगा पोधे की लागत का 75 फिजदी सरकार देगी जब तक योजना चलेगी परदेख वर्स लाबू को पैसा मिलेगी इस वजना के तहट लोग अपनी जमीन पर आम, अम्रूत, पपीता, लीची, बेर, कट हल और निम्बू का पेन लगा सकेंगे जारखन सरकार बनाएगी ग्राउंड वाटर बोर्ड राज सरकार अपने अस्तर से ही राज में ग्राउंड वाटर बोर्ड बनाने के त्यारी में है इसे नीचे जाते जल अस्तर की समासे के पहचान और इसके लिनी राकरन में मदद मिलेगी बिधान साभा के जारी बैट सत्र में बिधायक परदी प्यादों ने जल संकट संडी पटने के लिए सरकार की त्यारियों के उपर स्वाल पूछा था उन्होंने कहा कि बिभीन जीलों में भोग अर्व जल नीचे चला गया है रांची धनबाद और रामगर जिले में स्थिती चिंता जनाख है कई जिलों में अलट की स्थिती है ऐसे में पानी निकाले जाने पर और गमभीर संकट बन सकता है इस पर जल संसाधन मंत्री मिशलेश ठाक कूर ने कहा है कि राज्य का अपना ग्राउंड वाटर बोड बनाने जाने की त्यारी है ऐसा होने के बाद कड़े कदम उठाये जाएंगे बोड गठन के लिए ड्राफ्ट त्यार कर लिया गया है बोड के एक्टीव होने से लाब मिलेगा अभी 33 राज्यों में से 14 में ही राज्य का भूट जल बोड काम कर रहा है नियोजन नीती और 1932 पर बिजेपी का हंगामा जारखन बिधान सबागे बैट सत्र में नियोजन नीती और 1932 पर हंगामा जारी है सोमवार को सत्र की करवाई सुरू होने से पहले बिजेपी बिधायकों ने मुख्य द्वार पर बिधी सम्मत नियोजन नीती की मांग करते हुए परदसन किया वहीं 1932 से खत्यान पर सरकार के रूख पर सवाल पूछा गौतला भाई की बैट सत्र के दूसरे चनल में लागतार बिजेपी नियोजन नीती को लेकर सरकार पर हमलवा रहा है इसी भी सरकार ने नियोगती निमावली में जीलेवार आरक्षार रोष्टर जारी किया है इसे लेकर भी सदन में हंगामे के असार है वहीं सदन में मुख्य मंत्री हमान सुरेन का संबोधान सारना धर्म कोड पर मुख्य मंत्री का संबोधान सदन में ध्याना कर्शन प्रस्ताव का समय बढ़ाने की मांगी गई BJP विधायक CP सिना ने कहा है कि सदन में किसी भी सवाल का ठीक जवाब नहीं आता उन्होंने कहा है कि मंत्रियों के पास जवाब नहीं होता है जारखन सरकार जीला अस्तर पर जल्द निकालेगी नियुक्तिया जार्खन सरकार जल्द ही जीला अस्तर पर नौकरियों के लिए विगयापन निकालेगी इन नौकरियों में आरक्षन के प्रधान संबंधित रोष्टर भी जारी हो गए हैं वही आरक्षन प्रधान को लेकर अभी से ही विवास सुरू हो गए हैं बता दे जीला अस्तर की नौ अब वनांचल आंदोलन कारी भी माने जाएंगे ज्ञार्खन आंदोलन कारी अब वनांचल आंदोलन कारी भी ज्ञार्खन आंदोलन कारी ही माने जाएंगे पांच लाख का इनामी टी एस्पीसी का सब जोनल कमांडर दसरत उराव ने किया सरेंडर नक्सलियों के खिलाब ज्ञार्खन की लाते हार पुलिस को सोमवार को एक और कम्याबी हासिल होई है नक्सलिस अंगठन टी एस्पीसी के सब जोनल कमांडर दसरत उराव ने पुलिस के समक्ष आत्मसे मरपन कर दिया है इसके खिलाब 69 केस दर्ज है इस पर 5 लाग का इनाम घोसी था है आज ही राजकुमार लाकडा और एस्पी अंजनी अंजन के समक्ष सरेंडर किया है आपको बता दे कि लाते हार पुलिस को नक्सलियों के खिलाब लागता सबलता मिल रही है धन्यवाद